Hello everyone, welcome back to another video. इस वीडियो में हम General Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो HPPSC PAPER-1 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। पेपर 1 HPPSC के जो 10 क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाते हैं ये एक सेम पैटर्न में पूछे जा रहे हैं। जैसे आपको संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण में से क्वेश्चन मिलेगा, समास में से क्वेश्चन मिलेगा। इसी प्रकार चुनिंदा टॉपिक्स में से ही क्वेश्चन आते हैं। अगर आप उन टॉपिक्स को रिवाइज कर लें तो आपके 10 में से 8 मार्क्स, 9 या 10 नंबर आप फुली यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। junior Office Assistant और Junior Auditor का एग्जामिनेशन 22 और 29 तारीख को है, तो इन एग्जामिनेशन के लिए भी ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, सभापति शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। सभापति जो शब्द है इसका स्त्रीलिंग रूप होता है सभानेत्री। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभानेत्री सभापति का स्त्रीलिंग रूप है। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, तुम कॉलेज कब जाओगे? रेखांकित पद सर्वनाम का प्रकार है। सर्वनाम यहाँ पूछा है कि कौन सा सर्वनाम है। तुम कॉलेज कब जाओगे, कब पे यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है, तो यहाँ पे प्रश्न पूछा जा रहा है, लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेशन भी है, तो जहां भी साइन ऑफ इंटेरोगेशन और क्वेश्चन पूछा जाता है वो प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, क्रोधा क्रोधाग्नि शब्द किस समास का उदाहरण है? क्रोधाग्नि, तो क्रोधाग्नि का होगा क्रोध की अग्नि, क्रोध की अग्नि यानी कि तत्पुरुष समास है। संबंध का के की, संबंध तत्पुरुष समास। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, संबंध तत्पुरुष। इसका तो होगा संबंध तत्पुरुष, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में एक नन तत्पुरुष समास भी दिया गया है। नन तत्पुरुष ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, HPPSC के पेपर 1 में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। नन तत्पुरुष सिंपली क्या होता है, नन तत्पुरुष में जैसे समाज समास का जो प्रथम पद होता है ना, पूर्व पद होता है, ये निषेध सूचक होता है, यानी नकारात्मक होता है, नेगेटिव होता है। ओके, नकारात्मक। एग्जाम्पल के लिए जैसे जैसे अयोग्य, अयोग्य नन तत्पुरुष समास है, यानी अयोग्य। ओके, जो योग्य न हो, अयोग्य, तो इसमें नेगेटिव पद जो है पहला आ गया नेगेटिव, नकारात्मक, तो ये नन तत्पुरुष समास कहलाएगा। सिंपल सी ट्रिक है इसकी, ये याद रखने की। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। अगला क्वेश्चन है, जिस वाक्य में एकाधिक क्रियाएं परस्पर निर्भर होती हैं उसे कहते हैं। तो ये वाक्य होते हैं संकेतवाचक वाक्य। ओके, एग्जाम्पल के लिए जैसे यदि परिश्रम किया है तो सफलता अवश्य मिलेगी, यानी कि इस वाक्य में एक से अधिक क्रियाएं हैं परस्पर निर्भर कर रही हैं, तो ऐसे वाक्य को संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा, संकेतवाचक वाक्य। इंग्लिश में कहते हैं कंडीशनल सेंटेंस। विधानवाचक वाक्य होते हैं सिंपल सेंटेंस जो होते हैं, जिन्हें असर्टिव सेंटेंस कहते हैं, जो सिंपल होते हैं, जैसे वर्षा हो रही है, मैंने पानी पिया, तो ये सिंपल वाक्य जो होते हैं इन्हें विधानवाचक कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, जो भी होता है वह ईश्वर की के द्वारा किया जाता है। जो भी होता है वह ईश्वर के द्वारा किया जाता है। इस वाक्य में किस वाच्य का प्रयोग हुआ है? इस वाक्य में वाच्य का प्रयोग हुआ है कर्मवाच्य। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, कर्मवाच्य। कर्मवाच्य होता है पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस को कहते हैं कर्मवाच्य, कृतवाच्य होता है एक्टिव वॉइस। ओके, कर्मवाच्य में क्या होता है? कर्मवाच्य जिसमें वाक्य के कर्म की प्रधानता होती है, कर्म की प्रधानता होती है जिसमें, उसे कहते हैं कर्मवाच्य। और ये वाच्य जो है सकर्मक क्रिया से बनता है, सकर्मक क्रिया से। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चांदनी का पर्यायवाची नहीं है? चांदनी के पर्यायवाची की बात करें तो ज्योत्सना चांदनी का पर्यायवाची है, कौमुदी चांदनी का पर्यायवाची है, चंद्रिका पर्यायवाची है, भास्करा चांदनी का पर्यायवाची नहीं है। सो ऑप्शन सी करेक्ट होगा, भास्करा पर्यायवाची नहीं है। इस क्वेश्चन में एक और वर्ड है जो एक अलग क्वेश्चन में भी पूछ लिया जाता है, वर्तनी में पूछ लेता है, ज्योत्सना कैसे लिखते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखें। ज्योत्सना की प्रैक्टिस कर लें, आधा ज यो, आधा त, आधा स और पूरा न, ज्योत्सना। ओके, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है पहले, ज्योत्सना का वर्तनी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अचानक पतंग कटकर नीचे गिर गई, रेखांकित क्रिया का प्रकार है। पतंग कटकर नीचे गिर गई, कट कर, तो इसमें जो क्रिया है वो है पूर्वकालिक क्रिया। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, पूर्वकालिक क्रिया। पूर्वकालिक क्रिया क्या होती है? पूर्वकालिक क्रिया में जब जो है एक कर्ता कार्य को समाप्त करके तुरंत दूसरे काम में लग जाता है, या यानी पिछला काम जो है समाप्त हो जाता है, तब जो क्रिया पहले की समाप्त हो जाती है उसे कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। जैसे यहाँ कट कर नीचे गिर गई, अचानक पतंग कटकर नीचे गिर गई, यानी गिर गई है, ये काम जो है पूर्ण हो चुका है, इसे कहेंगे हम पूर्णकालिक क्रिया। इसके अलावा अगर और एग्जांपल देखें, वह खाकर सो गया, उसने खाना खा लिया, कंप्लीट खा लिया, ये प्रोसेस पूरी हो गई, खाना खा लिया और सो गया, दूसरा काम भी करने लग गया, सो गया। ओके, तो पूर्वकालिक क्रिया ये कहलाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस पर तुरंत रोक लगाना होगा, रेखांकित पद क्रिया विशेषण का भेद है। तुरंत, अब जैसे शब्द होते हैं ना, तुरंत या हमेशा, फटाफट, धीरे धीरे, ध्यानपूर्वक, जिसमें क्रिया के क्रिया विशेषण शब्द जिसमें क्रिया के होने की विधि या तरीके के बारे में, जैसे तुरंत रोक लगानी होगी, रोक रोक लगाना होगा, रोक लगानी होगी तुरंत, कार्य की क्रिया की विधि के या तरीके के बारे में इससे पता लग रहा है, तो इस प्रकार की क्रिया विशेषण होती है रीतिवाचक क्रिया विशेषण का भेद है ये। ओके, रीतिवाचक, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, रीतिवाचक। क्रिया विशेषण की अगर बात करें तो क्रिया विशेषण के टोटल जो है चार भेद है। क्रिया विशेषण के चार भेद हैं, कौन कौन से? कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण और लास्ट परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। यहाँ पे हमें एग्जाम्पल दिया गया था रीतिवाचक क्रिया विशेषण का। कालवाचक क्रिया विशेषण जो पहला विशेषण है, इसमें क्या होता है, इसमें समय का पता लगता है। उदाहरण के लिए जैसे कल बरसात होगी या कल बरसात हो रही थी, मैंने सुबह खाना खा लिया, इसमें समय का पता लग रहा है। कल सुबह, कल, परसों, शाम को, मैं सुबह शाम को खेलूंगा, मैं सुबह खेलूंगा, मैं सुबह जल्दी उठ जाऊंगा। यहाँ पे समय के बारे में जिस क्रिया में बताते हैं उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। स्थानवाचक क्रिया विशेषण में स्थान के बारे में, ऐसी क्रिया है जिसमें क्रियाओं के होने के स्थान का पता लगता है, जहाँ पे क्रिया हो रही है उस स्थान का पता लगता है। जैसे तुम अंदर जाकर बैठ जाओ, मैं बाहर खेलता हूँ, हम छत पर सोते हैं, या मैं पेड़ पर बैठ गया। तो यहाँ पे जो क्रिया है उसकी लोकेशन, उसकी स्थान का पता लग रहा है, तो इसे क्रिया, इस क्रिया को, क्रिया विशेषण को स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। ओके, और लास्ट में बचता है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। इसमें क्या होता है, इसमें परिमाण या किसी संख्या का पता लगता है, क्रिया की परिमाण का, संख्या का या उसकी मात्रा का पता चलता है। तुम थोड़ा कम खाओ, मैं बहुत ज्यादा तेज दौड़ता हूँ, बहुत तेज दौड़ता हूँ। तो इसमें परिमाण का पता लग रहा है, मात्रा का पता लग रहा है कि मैं ज्यादा दौड़ता हूँ, कम दौड़ता हूँ, ज्यादा खाता हूँ, कम खाता हूँ, परिमाण की बात हो रही है यहाँ पे। तो ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। क्रिया विशेषण क्या होता है, वह शब्द जो हमें क्रिया की विशेषता के बारे में बताते हैं क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया की विशेषता जो बताते हैं वो क्रिया विशेषण कहलाते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का अर्थ है। मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का अर्थ है रिश्वत देना। ओके, रिश्वत लेना नहीं, रिश्वत देना। मुट्ठी गर्म करना यानी रिश्वत देना। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। देखिए मुट्ठी गर्म करना यहाँ पे मुहावरा है ये, तो मुट्ठी या हथेली से रिलेटेड तो ये नहीं होगा, मुक्का मारने से रिलेटेड नहीं होगा, हथेलियों को परस्पर रगड़ना, हथेलियों से इसका संबंध नहीं है, ये एक मुहावरा है, तो यानी इसका मतलब है रिश्वत देना। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राजनीति के चंदन वृक्ष में सांप विषैले पनप रहे हैं, इस पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार है। राजनीति के चंदन वन में सांप विषैले पनप रहे हैं, तो यह उदाहरण है अन्योक्ति अलंकार का। इसमें अन्योक्ति अलंकार है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, अन्योक्ति अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिगुल मूलतः किस भाषा का शब्द है? बिगुल एक फ्रेंच वर्ड है, फ्रांसीसी भाषा का शब्द है बिगुल, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके अलावा अंग्रेज वर्ड जो है, अंग्रेज वर्ड भी फ्रांसीसी वर्ड है। साबुन, सूप, ये शब्द फ्रेंच वर्ड है। ओके, इसके अलावा यूनानी शब्द जो हिंदी में यूज होते हैं उनमें है एक तो टेलीफोन, टेलीफोन शब्द जो है ये यूनानी शब्द है, यानी कि ग्रीक वर्ड है, टेलीफोन हो गया। इसके अलावा एटलस हो गया, एटलस ये भी यूनानी शब्द है, ओके, एटलस। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन में एग्जामिनेशन में पूछा जाता है शब्द, जापानी शब्द जो हिंदी में यूज होता है वो है रिक्शा। रिक्शा शब्द ये जापानी शब्द है, जापानीज है, ओके। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रसाद शब्द का अर्थ नहीं है? कृपा, नैवेद्य, हर्ष ये प्रसाद शब्द के अर्थ है, लेकिन महल जो है ये प्रसाद शब्द का अर्थ नहीं है, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द का विकल्प है। अनुसुईया कैसे लिखते हैं? अनुसुईया, तो सही जो शब्द है, शुद्ध शब्द जो है ये है अनसुईया, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, अनसुईया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, मुझे सन्नाटा पसंद नहीं है, रेखांकित शब्द संज्ञा के किस भेद का उदाहरण है? सन्नाटा पसंद नहीं है, सन्नाटा, सन्नाटा क्या है, ये कौन सी संज्ञा है? सन्नाटा ये क्या व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, भाववाचक है, गुणवाचक है, द्रव्यवाचक है? तो सन्नाटा ये एक भाव है, सन्नाटा गुस्सा, जैसे क्रोध एक भाव है ना, उसी प्रकार से सन्नाटा पसंद नहीं है, सन्नाटा यानी ये भाववाचक संज्ञा है, ये ऑप्शन सी करेक्ट होगा, भाववाचक। अगला क्वेश्चन है, वह शब्द चुनिए जो उपसर्ग की भिन्नता के कारण अन्य सभी विकल्पों से भिन्न है। अगर आप देखें तो अनुचित में अन उपसर्ग है, अन जमा उचित, ओके, तो इसमें अन उपसर्ग है। अनुज में अनु उपसर्ग है, अनुचर में अनु उपसर्ग है, अनुशासन में अनु उपसर्ग है। तो इन अनु, अनुज, अनुचर और अनुशासन में अनु उपसर्ग है, लेकिन अनुचित में अन उपसर्ग है, तो भिन्न है अनुचित, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ये इसमें भिन्न है, डिफरेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रविशेषण शब्द वे होते हैं या प्रविशेषण शब्द वे हैं जो जो शब्द विशेषणों की विशेषता बताते हैं, विशेषण की विशेषता बताते हैं जो शब्द वे कहलाते हैं प्रविशेषण। विशेषण की विशेषता बनाने वाले शब्द को कहते हैं प्रविशेषण। ऑप्शन होगा सी करेक्ट। अगला क्वेश्चन है, बेखटके समस्त पद में प्रयुक्त समास का प्रकार है। बेखटके का मतलब होता है बिना रोक टोक, बिना रोक टोक, यानी इसमें जो प्रयुक्त समास है वो है अव्ययभाव समास। अगर इसका हम विग्रह करें तो बिना खटके के, बिना खटके के यानी बिना रोक टोक के, तो उसमें पहला पद प्रधान है यानी पहला पद बिना, तो ये अव्ययभाव समास होगा, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट होगा। तत्पुरुष समास में उत्तर पद प्रधान होता है, यानी जो बाद वाला पद होता है वो प्रधान होता है उत्तर पद।
अगला क्वेश्चन है, बुरी तरह हारना शब्द के लिए उचित मुहावरा है। बुरी तरह हारना, मुंह उतरना, मुंह की खाना, मुंह में खून लगना या मुंह ताकना। बुरी तरह हारना, इस इस अर्थ के लिए यहाँ अर्थ दिया है, इसका मुहावरा क्या होगा? इसका मुहावरा होगा मुंह की खाना। मुंह की खाना यानी कि बुरी तरह हारना। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, निम्नलिखित में सरल वाक्य पहचानिए। सरल वाक्य पहचानिए। वह जो दो दिन गांव में रहा सबका प्रिय हो गया। सेकंड है, वह काली भैंस जो खेत में चर रही है मुरलीधर की है। थर्ड है, गली में शोर हुआ और सब लोग बाहर आ गए। फोर्थ है, तालाब के किनारे स्थित एक छोटे से गांव के चारों ओर जंगल था। तो इसमें जो सरल वाक्य है वो है तालाब के किनारे स्थित एक छोटे से गांव के चारों ओर जंगल था। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। जिसमें एक ही उद्देश्य होता है और एक ही विधेय होता है वो होता है सरल वाक्य। तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट होगा। ओके, तो ये कुछ हिंदी के क्वेश्चंस थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इंग्लिश पोर्शन के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। HP GK की तो वीडियोस और आएंगे ही। ओके, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड हमसे जुड़ने के लिए आप Instagram पे हमें फॉलो कर पाएंगे। Telegram, WhatsApp चैनल का लिंक, इन सभी का लिंक आपको मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में। ओके, तो अभी फॉलो कर लें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर, तो सब्सक्राइब कर लें एंड अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में लिखें। आपको नेक्स्ट किस सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में बताएं और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you so much.